Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे operational amplifier ICs के बारे में, जिनमें शामिल है पैंतालीस अठावन D, L M three five eight, N E five five three two. ये तीनों की तीनों ICs operational amplifier ICs हैं और इनका use bass tone circuits, low pass filters, high pass filters और amplifier सर्किट्स में किया जाता है। मुझसे अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि पैंतालीस अठावन आईसी की जगह पर क्या हम L M three five eight I C को यूज़ कर सकते हैं, क्या हम L M three five eight I C की जगह पर पैंतालीस अठावन आईसी को यूज़ कर सकते हैं, क्या हम N E five five three two I C की जगह पर पैंतालीस अठावन या L M three five eight I C को यूज़ कर सकते हैं या नहीं, और इन तीनों ICs में से कौन सी आईसी सबसे ज़्यादा अच्छी आउटपुट प्रोवाइड करती है, किस आईसी को amplifier सर्किट में यूज़ करना चाहिए, किस आईसी को लो पास फिल्टर सर्किट में यूज़ करना चाहिए, वगैरह वगैरह। तो इस टाइप के बहुत से सवाल मुझे कमेंट सेक्शन में देखने को मिल जाते हैं, तो इसलिए आज की ये वीडियो मैं डिटेल से बना रहा हूँ और आपकी सारी की सारी कन्फ्यूजन्स और जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं इन ICs को लेके, सारे के सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। पहली चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि आप इन तीनों ICs को एक दूसरे की जगह पर यूज़ कर सकते हैं। यानी अगर आपके पास कोई भी सर्किट है जिसमें पैंतालीस अठावन आईसी लगी हुई है, आप पैंतालीस अठावन की जगह पर L M three five eight को भी यूज़ कर सकते हो और N E five five three two I C को भी यूज़ कर सकते हो। तीनों ICs एक दूसरे की जगह पर अच्छा परफॉर्म करती हैं और बहुत ही अच्छी आपको आउटपुट मिलती है। दूसरी चीज़ कि इन तीनों ICs में से सबसे अच्छी आउटपुट कौन सी आईसी प्रोवाइड करती है, तो मेरी नज़र में तीनों ICs का रिज़ल्ट तकरीबन सेम ही है, उन्नीस बीस का भी फ़र्क नहीं है। मैंने इन तीनों ICs को यूज़ करके देखा है और तीनों ICs का रिज़ल्ट मुझे सेम ही मिला है, कोई भी ख़ास डिफरेंस मुझे देखने को नहीं मिला। हाँ, अगर आप मम्मी डैडी इंजीनियर हो, ठीक है, तो आप वो कैलकुलेशन करके ये वाला एम्पलीट्यूड, वो वाला एम्पलीट्यूड, ये कुछ करके अपना टाइम ज़रूर वेस्ट करो, ठीक है। लेकिन अगर मैं प्रोफेशनली बात करूं तो तीनों ICs सेम ही हैं। आप इन तीनों ICs में से किसी भी आईसी को एक दूसरे की जगह पर यूज़ कर सकते हो, बेहतरीन आपको परफॉर्मेंस मिलेगी। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं सबसे ज़्यादा पैंतालीस अठावन आईसी यूज़ करता हूं। उसकी रीज़न ये है कि ये अच्छी प्राइस में मुझे मिल जाती है, ठीक है, और आउटपुट भी इसकी अच्छी है। आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.